हेलो दोस्तों, LDCE railway tech and mathematics में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग टेस्ट सीरीज 26 का पार्ट टू हम लोग देखेंगे। पार्ट वन जो है एक से लेकर पचास तक इसमें करा दिया गया है। आप मेरे चैनल पर वीडियो में या प्ले लिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। अगर स्टोर से संबंधित या वेल्डिंग से संबंधित क्वेश्चन देखना है तो इसके पार्ट वन में जाकर के आपको देखना होगा। उसमें बहुत डिटेल रूप से आपको बताया गया डी एस एट क्या है, डी एस टू क्या है, सब बताया गया है। वेल्डिंग से टिग वेल्डिंग, मिग वेल्डिंग के बारे में पार्ट वन में बताया गया, आप जाकर देख सकते हैं। चलिए अब देर न करते हुए पार्ट टू के क्वेश्चन पर हम चलते हैं। यह JABALPUR DIVISION का यह क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्यावन। क्वेश्चन इक्यावन में क्या कह रहा है कि ऊंच तापमान के कारण एक्सल बक्स में निकलने वाला धुआं यदि, मतलब कि धुआं जो है कब निकलेगा एक्सल बक्स से, जब एक्सल बक्स जो है हॉट हो जाएगा, अर्थात एक्सल बक्स जो है जब गर्म हो जाता है तो उससे धुआं निकलने लगता है। ठीक है, अब ये सवाल उठता है कि आपको यह कितना डिग्री सेंटीग्रेड तक अगर गर्म हो जाए तो इससे धुआं निकलने लगता है, या इससे ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए है एक्सल बक्स का जो बियरिंग का जो तापमान होता है उसी को यह मतलब कि बेयरिंग जब तापमान हो जाता है ज़्यादा उसका तब धुआं निकलने लगता है। तो बेयरिंग का तापमान जो है 80 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक, अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है ना, नहीं होना चाहिए। बेयरिंग का तापमान 80 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब एक क्वेश्चन इस पर आता है कि दोनों बेयरिंग के तापमान में कितना से अंतर अधिक नहीं होना चाहिए। ये तो आपका क्वेश्चन हो गया कि बेयरिंग का तापमान 80 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि बेयरिंग के तापमान अधिक होने से ही हॉट एक्सल होते हैं और उससे धुआं वुआं जो भी है निकलना चालू हो जाता है या लाल हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन है, तो आपका क्वेश्चन का आंसर तो मिल ही गया, लेकिन बेयरिंग का तापमान कितना से अधिक अंतर नहीं, मान एक ही एक्सल पर मान लेते हैं दोनों तरफ बेयरिंग लगा हुआ है, ये दोनों एक्सल के बीच में तापमान में कितना का अंतर से अधिक नहीं होना चाहिए, माने उसके अंदर में होना चाहिए, तो 15 से 20 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, 15 से 20 डिग्री, डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक दोनों बेयरिंग के तापमान में अंतर की मैं बात कर रहा हूं, इससे अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है ना, 15 डिग्री या 20 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए दोनों बेयरिंग के तापमान में अंतर। इतना क्वेश्चन जो है या जो अभी मैंने बताया एग्जाम के लिए इतना ही काफ़ी है, लेकिन डिटेल रूप में भी जानिए, जानना अगर चाहिएगा तो मैं बोल दूंगा, उतना तो नहीं लिख पाऊंगा, आप सुन लीजिएगा। ठीक है, लेकिन अभी इतना तत्काल एग्जाम के लिए इतना जरूर आप नोट कर लीजिए कि बेयरिंग का तापमान 80 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए। अगर दोनों बेयरिंग का तापमान अगर पूछता है तो 15 से 20 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, कहीं दोनों ऑप्शन में नहीं रहेगा, कोई एक ही रहेगा। ठीक है।
अधिकांशतः आप देखेंगे तो ICF के लिए जो है, ICF के लिए 20 डिग्री, LHB के लिए जो है 15 डिग्री होता है, लेकिन अधिकांशतः 15 से 20 डिग्री कोई एक ही ऑप्शन में रहता है, ठीक है। अब हम चलते हैं, आपको डिटेल रूप से हम पढ़ करके हम जो है इसके बारे में सुना देते हैं, आप इसको आप डिटेल देख लीजिएगा। डिटेल में है कि अगर 10 डिग्री तापमान रहता है, दोनों मतलब बेयरिंग का तापमान में अंतर की मैं बात कर रहा हूं, अगर 10 डिग्री तापमान रहता है तो हम कोई एक्शन नहीं लेंगे, ठीक है। 10 डिग्री तापमान में कोई अंतर रहता है तो हम कोई एक्शन नहीं लेंगे, ठीक है। मैं कोचिंग का मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, कोच का मैं बात कर रहा हूं, वैगन का नहीं, ठीक है। और जब 10 से 15 डिग्री तापमान होगा तो अगले CNW को सूचित करेंगे कि हाँ 10 से 15 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान दोनों बेयरिंग के तापमान में अंतर हो चुका है, अगले अगले C&W को हम सूचित करेंगे, ठीक है। और जब 16 डिग्री से 20 डिग्री तक के तापमान में अगर अंतर आता है तो हम CNW जहां पर यह चेक हुआ था पीछे, वहां से हम स्टाफ को बुलाएंगे और दिखाएंगे, चेक करेंगे कि यहां पर जो है 16 से 20 डिग्री के अंतर मतलब हो चुका है, अब इसको क्या करना चाहिए, ठीक है, दिखाएंगे, ठीक है। और अगर 20 डिग्री से अधिक अगर हम पाते हैं दोनों बेयरिंग में तापमान, तो उसको हम आइसोलेट कर देंगे। आइसोलेट का मतलब है कि उसको हम अलग कर देंगे, ठीक है। समझ गए जहां तक बात है। मैं किसका बात किया हूं, कोचिंग के लिए बात किया हूं, ठीक है। हम पहले बताए हैं, पहले हम क्या बताए हैं, एग्जाम के दृष्टि से दोनों बेयरिंग के तापमान में अंतर 15 से 20 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए, और बेयरिंग का तापमान इस तरह पूछता है तो 80 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए, अंतर पूछे तो 15 से 20 डिग्री। लेकिन अगर डिटेल में जानना चाहते हैं या लिखना चाहते हैं तो आप सुन सकते हैं कि अगर 10 डिग्री तापमान रहता है तो हम कोई एक्शन नहीं लेंगे, 10 से 15 डिग्री अगर रहेगा तो हम अगले CNW को सूचित कर देंगे कि भाई इतना तक हो चुका है। और 16 से अगर 20 डिग्री सेंटीग्रेड अगर आता है तो पीछे जहां CNW में चेक हुआ है बेयरिंग, उस वहां के स्टाफ को बुलाएंगे और दिखवाएंगे कि भाई ये कैसे आप चेक किए थे कि यहाँ पर 20 डिग्री तक हो चुका है, ठीक है। अगर हम चेक करते ही हमको 20 डिग्री अगर सेंटीग्रेड तापमान हम पा लिए कि हाँ भाई इतना भी 20 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान हो चुका है, तो उस बेयरिंग को हम आइसोलेट कर देंगे। आइसोलेट का मतलब अलग कर देंगे। मैं किसका बात किया हूँ, कोचिंग का बात किया हूँ। अब हम चलते हैं गुड्स में, ठीक है। गुड्स मतलब बैगन वाला में, ठीक है, गुड्स वाला में। तो गुड्स वाला में क्या होता है कि इसमें भी तीन कंडीशन होता है, ठीक है। इसमें अगर 60 से 65 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच अगर होता है दोनों बेयरिंग के तापमान में अंतर, तो <clears throat> मतलब नेक्स्ट CNW मतलब आने वाले CNW को फिर हम सूचित कर देंगे, ठीक है, कि 60 से 65 डिग्री तक हो चुका है। और दूसरे स्थिति में क्या होता है कि 65 से 90 डिग्री तक के बीच अगर हम तापमान पाते हैं, दोनों बेयरिंग के तापमान में अंतर, ठीक है, तो next T X R point होगा, वहां चेक किया जाएगा। कब? जब पैंसठ से नब्बे डिग्री सेंटीग्रेड होगा तो अगले टी एक्स आर पॉइंट होगा, वहां पर चेक किया जाएगा। और साथ ही साथ सेक्शनल कंट्रोलर को सूचित किया जाएगा कि इस रूट के जितने भी स्टेशन मास्टर है उसे सूचित करें कि यह इस गाड़ी का या फलाने जो भी गाड़ी है उसका बेयरिंग का तापमान का अंतर पैंसठ से नब्बे डिग्री सेंटीग्रेड हो चुका है। ठीक है, तीसरे स्थिति में क्या होता है कि जब नब्बे डिग्री से नब्बे डिग्री सेंटीग्रेड से अगर अधिक अगर हम पाते हैं तापमान तो उसे हम डिब्बा से अलग कर देंगे, यानी आइसोलेट कर देंगे उसको। ठीक है, हमको जहां तक विश्वास है कि आप समझ गए होंगे। मैं कोचिंग का समझा दिया, अब यहाँ गुड्स का भी समझा दिया, इसको अपने कॉपी में नोट कर लेंगे। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, मैं डीपली क्वेश्चन आपको हमने बताया है, इसमें कई क्वेश्चन आपको क्लियर होते हैं। वीडियो को रोक करके बैक करके लिख लेंगे। ठीक है, चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कह रहा है कि टिपनर, टिपलर्स, टिपलर्स का प्रयोग खाली करने के लिए, मतलब किसको खाली करने के लिए, कौन सा वैगन को खाली करने के लिए टिपलर्स का प्रयोग किया जाता है, तो ये है वर्क्सन वैगन को खाली करने के लिए टिपलर्स का प्रयोग किया जाता है। ये रटने वाला क्वेश्चन है, आप रट लेंगे। ठीक है, चलिए तिरपन नंबर क्वेश्चन, हाइड्रोलिक री रेलिंग। देखिए यहां पर का लिखा है हाइड्रोलिक री रेलिंग उपकरण का उपयोग किसके लिए किया जाता है। ठीक है, तो रोलिंग स्टॉक की पुनः रोलिंग के लिए, री रोलिंग स्टॉक के पुनः रोल रेलिंग के लिए हम लोग हाइड्रोलिक री रेलिंग का प्रयोग करते हैं। ठीक है, ये भी एकदम ध्यान में रखिएगा, याद करने वाला क्वेश्चन है। एयर ब्रेक सिस्टम में सीआर का पूर्ण रूप क्या होता है? ठीक है, तो सीआर का मतलब होता है कंट्रोल रिजर्वायर। क्या होता है? सीआर का मतलब होता है कंट्रोल रिजर्वायर, जो आपको ए नंबर में दिया हुआ है। ठीक है, कंट्रोल रिजर्वायर। ठीक है, अब सीआर के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन फंस जाते हैं। ठीक है, पहले आप जानिए कि सीआर, सीआर बीपी मैं लिख देता हूं, बीपी माने कंट्रोल रिजर्वायर और ब्रेक पाइप का प्रेशर जो है पांच केजी होता है, पांच केजी पर सीएम स्क्वायर। ठीक है, अब देखिए सीआर की क्षमता, ये ज्यादातर क्वेश्चन पूछता है, सीआर की क्षमता कितना होता है। ठीक है, तो एल एच बी और गुड्स अर्थात वैगन में छह लीटर होता है। कितना होता है? छह लीटर होता है। ठीक है, कहीं कहीं ये तो आप पहले लिख लीजिए। ठीक है, सीआर का क्षमता मैंने लिखा है, कैपेसिटी जो है एलएचबी और गुड्स में, ठीक है, एलएचबी और गुड्स में छह लीटर का होता है। ठीक है, लेकिन ICF की मैं बात करता हूं, ICF में मैं दोनों कंडीशन आपको मैं बता देता हूं। ठीक है, ICF में सीआर की कंट्रोल रिजर्वायर की क्षमता जो है, अगर थ्योरिकल पढ़ते हैं तो उसमें नौ लीटर मिलता है। थ्योरिकल पढ़िएगा सीएनडब्ल्यू या बुक जो पढ़िएगा उसमें नौ लीटर मिलता है। ठीक है, लेकिन जहां एग्जाम होते हैं एग्जाम, उसमें हम देखते हैं कि उसमें छः लीटर चेक कराया जाता है, छः लीटर चेक कराया जाता है, ठीक है ना। तो आप अपने हिसाब से समझ लीजिए, ठीक है, मेरे समझ से नौ लीटर होना चाहिए, ठीक है, लेकिन हम देखते हैं कि एग्जाम में अधिकांशतः छः लीटर ही चेक कराया जाता है, ठीक है। तो मैं ICF की मैं बात बताया हूँ, उधर जो है गुड्स और LHB की मैं बात बताया हूँ। और सीआर की क्षमता जो है अभी हमने आपको बताया, क्या बोलते हैं, प्रेशर जो है सीआर एंड बीपी का प्रेशर पाँच केजी होता है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचपन। क्वेश्चन नंबर पचपन में क्या कह रहा है कि ICF AC three tier coach की बढ़ती संख्या, थ्री टायर की अब क्वेश्चन किया है, ठीक है ना। तो उसमें भी ICF का, तो ICF में चौंसठ होता है और बहत्तर जो दिया है LHB, LHB में थ्री टायर, थ्री टायर का ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन कोड होता है, एसी लिख दीजिए और फिर सीएन लिख दीजिए, सीएन जो है आपको थ्री टायर का कोड होता है, ठीक है। तो LHB में जो है यह बहत्तर होता है, कितना होता है, बहत्तर होता है, और आपको ICF में चौंसठ होता है, ठीक है। मैं पिछले वीडियो में पूरा ट्रांसपोर्टेशन कोड के साथ में सीटिंग वाला सब मैंने बता दिया है, ठीक है, आप देख सकते हैं। हाँ, नहीं तो LHB dimension या VVI dimension वाला वीडियो है उसमें देख सकते हैं। जो भाई पीडीएफ लिए हैं उनको तो कई बार मैं लिखा चुका हूँ, या वो डायमेंशन वाला वीडियो जा करके देख लेंगे, क्या बोलते हैं, पीडीएफ पढ़ लेंगे, पीडीएफ जो लिए हैं वो डायमेंशन वाला पीडीएफ पढ़ेंगे, उसमें सब मिल जाएगा, ठीक है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पन, कोचिंग ट्रेन में ब्रेक पाइप का कपलिंग हेड का रंग, ठीक है। तो यहाँ पर बीपी की बात किया है ब्रेक पाइप का, ठीक है। तो बीपी का रंग जो है ब्रेक पाइप का ग्रीन होता है, ठीक है, ग्रीन होता है। और ये जो दिया है व्हाइट या एफपी का दिया है, यानी फीड पाइप का, फीड पाइप का व्हाइट होता है और ब्रेक पाइप का जो है ग्रीन होता है, ठीक है ना। कोचिंग स्टॉक में ब्रेक पाइप का कपलिंग हेड, ठीक है ना, आप ध्यान में रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और यहाँ पर जान लीजिए बीपी का प्रेशर जो है पाँच केजी होता है, पाँच केजी पर सीएम स्क्वायर, और एफपी का प्रेशर जो है आपको छः केजी पर सीएम स्क्वायर होता है, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, संतावन नंबर, पश्चिम मध्य रेलवे में मंडलों की संख्या, ये क्षेत्रीय क्वेश्चन हो गया, इसे भी आप लोग जानते भी हैं इसका, ठीक है। तो इसमें आंसर तीन हो जाएगा, तीन मंडलों की संख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे, क्वेश्चन नंबर अंठावन, बॉक्सन बैगन में यदि डीबी रिसाव हो रहा है, देखिए बॉक्सन बैगन हो या कोई भी बैगन हो, ठीक है, अगर डीबी में रिसाव हो रहा है तो उसको हम धाए दे अलग कर देंगे, जल्दी से जल्दी उसको हम अलग कर देंगे। क्यों अलग कर देंगे? क्योंकि डीबी को कल ही बताया ब्रेकिंग सिस्टम का माइंड कहा जाता है। जस्ट फर्स्ट पार्ट वीडियो मैंने बताया बहुत डिटेल रूप से डीबी के बारे में, आप देख सकते हैं कि डीबी जो है ब्रेकिंग सिस्टम का माइंड यानी दिमाग कहा जाता है। अगर उसमें रिसाव हो रहा है तो सारे ब्रेकिंग सिस्टम गड़बड़ हो जाएंगे, ठीक है ना। इसलिए हम डीबी को सीरियसली रूप से लेंगे, उसको डायरेक्ट रूप से हम अलग कर देंगे, अर्थात आइसोलेट कर देंगे, ठीक है ना। और डीसी को ब्रेकिंग सिस्टम का हृदय या किडनी कहते हैं, क्योंकि डीसी मतलब कि डॉट कलेक्टर, डॉट कलेक्टर ही हवा को गंदगी से यानी धूलकण जो भी गंदगी होता है उसको छान करके डीबी को देता है, माइंड को देता है। अगर <clears throat> डीबी को ही अगर गंदगी प्राप्त होने लगे या कुछ तो ब्रेकिंग सिस्टम गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है ना। तो आप इसे भी नोट कर लेंगे। डीसी को ब्रेकिंग सिस्टम का हृदय या किडनी कहते हैं और डीबी को ब्रेकिंग सिस्टम का, एयर ब्रेक सिस्टम का मतलब कि माइंड या दिमाग कहते हैं। इसे लिख लेंगे। इसमें अगर रिसाव हो रहा है तो आइसोलेट कर देंगे, ठीक है। चलिए, कहता है एयर होज जुड़े हुए हैं, तो एयर होज तो आप जानते हैं कि बीपी और एफपी दोनों में जुड़ा हुआ है, ठीक है, कट ऑफ एंगल के साथ, ठीक है, जो आपको सी नंबर में दिया हुआ है। आप यह गाड़ी जो होता है, गाड़ी जिसे मान लेते हैं कि यह गाड़ी है, ठीक है ना, तो एयर होज जो होते हैं दोनों तरफ से लटके हुए रहते हैं और दोनों यहाँ पर जुड़े हुए रहते हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन है कि एयर होज जुड़े रहते हैं तो brake pipe and feed pipe of cut angle cock both, मतलब दोनों में यहाँ पर कट ऑफ एंगल कॉक यहाँ पर लगा रहता है, ठीक है ना, कट ऑफ एंगल कॉक लगा रहता है, इसमें हैंडल इस टाइप से रहता है। क्वेश्चन आता है कि कट जब ब्रेक, ब्रेक एयर होज की खुली स्थिति में, खुली स्थिति का मतलब ये होगा कि इसमें हवा मतलब आवागमन हो रहा है, तो खुली स्थिति में ब्रे क्या उसे कहते हैं, कट ऑफ एंगल कॉक का हैंडल किस पोजीशन में रहता है। क्वेश्चन आता है कि कट ऑफ एंगल कॉक का पोजीशन जो है, हैंडल का पोजीशन कैसा रहता है जब यह खुली स्थिति में हो, अर्थात हवा का आवागमन होता है, खुली स्थिति क्वेश्चन आता है, या वर्किंग पीरियड में आता है, यानी कार्य करने की स्थिति में कैसा रहता है, तो पाइप के समानांतर रहता है, ठीक है ना, पाइप के समानांतर रहता है। लेकिन वहीं जब इसको कट कर देंगे यानी बंद कर देंगे तो यह वर्टिकल हो जाएगा, ठीक है ना, यानी इसको उठा देंगे या इधर नचा देंगे, ठीक है ना, तो वर्टिकल हो जाएगा, ठीक है। यह क्वेश्चन आता है। अभी आपको क्वेश्चन आया था कि एफपी जो है व्हाइट होता है और व्हाइट रंग का इसका कट ऑफ एंगल का एयर होज मतलब रंगा रहता है, और बीपी का ग्रीन होता है, ठीक है ना, बीपी का ग्रीन होता है। और दोनों का प्रेशर हम अभी बता ही दिए, इससे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है आप लोग जान गए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर साठ, साठ में यहाँ पर आर ओ एच नेम्स यानी आर ओ एच का या फुल फॉर्म पूछता है, तो रूटीन ओवर हॉलिंग होता है। इसका क्या होता है, रूटीन ओवर हॉलिंग, जो ए नंबर में आप देख सकते हैं रूटीन ओवर हॉलिंग। इकसठ नंबर, तेरह टन एक्सल लोड बोगल का उपयोग, मतलब तेरह टन बोगी मतलब एक्सल वाला टन मतलब किसमें प्रयोग होता है, यही इसको कहने का मतलब है, तो नॉन एसी में, ठीक है, नॉन एसी में इसका प्रयोग किया जाता है। अब ये सवाल उठता है कि नॉन एसी एलएचबी या ICF, एक भाई मेरे जो पीडीएफ लिए हैं वो क्वेश्चन किए थे कि सर नॉन एसी जो तेरह टन वाला है वह जो है एसी क्या बोलते हैं LHB में भी हम प्रयोग करते हैं, तो नहीं, ठीक है, LHB में एसी हो या नॉन एसी हो उसमें सोलह टन वाला ही प्रयोग किया जा रहा है, तो एक ही टाइप का सब एक्सल होता है, सोलह टन वाला, सोलह दशमलव तीन टन होता है, ठीक है ना। लेकिन ICF में नॉन एसी के लिए तेरह टन होता है, ठीक है ना। ICF के लिए ये जो दिया है ICF के लिए, इस क्वेश्चन में ICF होना चाहिए, ठीक है, ICF के लिए होता है तेरह टन, लेकिन LHB के लिए आई, ए, क्या बोलते हैं उसको एसी नॉन एसी सभी का सोलह टन ही होता है, ठीक है। आप अपना कंफ्यूजन दूर कर लीजिए। चलिए बासठ में चलते हैं। ट्विन पाइप सिस्टम में ब्रेक निकलने में लगा समय, देखिए यहाँ पर यह सूचित नहीं किया है कि कोचिंग है कि या गुड्स है, ठीक है ना, यानी ब्रेक रिलीजिंग का यह टाइमिंग कर रहा है, ठीक है। तो हम आपको ये बता दें कि कोचिंग का मैं बताता हूं पहले, कोच का अगर ब्रेक रिलीजिंग अगर कहे, पहले ब्रेक अप्लाइड, अप्लाइड जो है तीन से पांच सेकेंड में ब्रेक अप्लाई हो जाता है, मतलब ब्रेक लग जाता है, ठीक है ना। और रिलीजिंग जो है कोचिंग स्टॉक में यहाँ आर लिख देते हैं, रिलीजिंग जो है पंद्रह से बीस, बीस सेकेंड में यह रिलीज हो जाता है कोचिंग में, ठीक है ना। लेकिन इस तरह का ऑप्शन आप में आपको नहीं देखने का मतलब मिल रहा है, इससे यह साबित हो जाता है कि यह गुड्स का क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो गुड्स में जो है पैंतालीस से साठ सेकेंड में ब्रेक रिलीज होगा, समझ गए जहां तक विश्वास है, ठीक है। तो अप्लाई पंद्रह, तीन से पाँच सेकेंड, रिलीजिंग पंद्रह से बीस सेकेंड, और यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन नहीं है, इससे साबित होता है कि गुड्स अर्थात वैगन में रिलीजिंग टाइम जो है पैंतालीस से साठ सेकेंड, आंसर इसका हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरसठ। तिरसठ में क्या करें, पैसेंजर ट्रेन में ब्रेक पाइप और फीड पाइप का व्यास, ठीक है, brake pipe and feed pipe का व्यास पूछ रहा है, तो यहाँ पर जो है पच्चीस एम एम होगा, ठीक है ना। कहीं कहीं आपको मिलता है अट्ठाईस एम एम, ठीक है। जो भाई पीडीएफ लिए हैं वो क्वेश्चन कहते हैं कि हमको अट्ठाईस एम एम मिल रहा है, ठीक है ना। तो ये पाइप जो होता है पाइप, तो इसका बोर साइज यहाँ पर आपको देखिए पैसेंजर कोच के फीड पाइप यहाँ पर तो नहीं लिखा है, लेकिन क्वेश्चन पूछता है कि बोर साइज, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा आपको पच्चीस सेंटीमीटर, ठीक है। लेकिन बाहरी व्यास अगर पूछता है, बाहरी व्यास तो अट्ठाईस एम एम हो जाएगा, ठीक है ना। लेकिन बोर साइज अगर पूछता है या इस टाइप का क्वेश्चन तो पच्चीस एम एम ज्यादातर के यही पूछता है, पच्चीस एम एम हो जाएगा, ठीक है, पैसेंजर ट्रेन का।
अब इसमें जो है, अब ICF LHB में क्या होता है ये आपको मैं बता दूं, इसमें कुछ अंतर होते हैं। क्या चीज़ में, ब्रांच पाइप में। मैं ब्रांच पाइप लिख देता हूं, ब्रांच पाइप यानी शाखा पाइप। तो ब्रांच पाइप में जो क्या होता है आपको ICF में ब्रांच पाइप में क्या होता है, यह 20 mm का होता है। कितना, 20 mm का होता है, ठीक है। और LHB में यह ब्रांच पाइप 18 mm का होता है। कितना, 18 mm का होता है, ठीक है ना। ICF में 20 और LHB में 18 mm का ब्रांच पाइप यानी शाखा पाइप जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। और ये हो गया, इसे लिख लीजिए। अब क्या बोलते हैं ICF में, ICF, ICF में जो है मतलब कि BC to BC, BC to BC यानी brake cylinder to brake cylinder में जो पाइप जाता है उसका दाया जो है 15 mm होता है। कितना होता है, 15 mm होता है ICF में, ठीक है। और यहाँ पर LHB, LHB में आता है जो क्वेश्चन आता है मैं उसी को डिटेल रूप से बताऊंगा, क्योंकि हम एग्जाम का दृष्टि से जो भी कुछ पढ़ाते हैं, विशेष करके एग्जाम की दृष्टि से जो एग्जाम में आते हैं, जानकारी के लिए तो बहुत सारा चीज़ है, ठीक है। तो LHB में जो क्वेश्चन पूछता है PEASD यानी passenger emergency alarm single device, ठीक है, to passed to PEAV, PEAV passenger emergency alarm valve, ठीक है, ठीक है। तो पैसेंजर पेसेड टू PEV, ठीक है, इसका जो पाइप जो जाता है इसका क्वेश्चन पूछता है कि इसकी दाया कितना होता है, तो इसका दाया 10 mm होता है। कितना होता है, 10 mm होता है, ठीक है। और इसी को दूसरे भाषा में क्वेश्चन पूछ देता है कि ब्रेक इंडिकेटर पाइप का दाया कितना होता है, तो ब्रेक इंडिकेटर पाइप का दाया भी 10 mm होता है। कितना होता है, 10 mm होता है, ठीक है। ध्यान में रखेंगे ये क्वेश्चन जो भी मैंने बताया या ज़्यादातर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है, इसको कॉपी में 100% आप नोट कर लेंगे। जो भाई वीडियो देखते हैं, जो भाई पीडीएफ लिए हैं वो ब्रेकिंग सिस्टम वाला पीडीएफ पढ़ लेंगे। चलिए 64 नंबर क्वेश्चन, पूर्ण सेवा आवेदन के समय ब्रेक पाइप का दबाव गिरा, ब्रेक पाइप का दबाव गिरा दिया जाता है, ठीक है। पूर्ण सेवा आवेदन यानी फुल सर्विस एप्लीकेशन की अब बात कर रहा है। मैं पिछला वीडियो में भी इसको डिटेल रूप से मैंने बताया था, फिर भी आप देख लीजिए। अगर मिनिमम पूछता है, मिनिमम यानी मी हम लिख देते हैं, केवल लिखने में परेशानी होता है, आप सुन करके लिखिए। मिनिमम अगर पूछे, मिनिमम सर्विस एप्लीकेशन के समय ब्रेक पाइप का दबाव कितना होता है, मिनिमम अगर पूछे तो 0.5 से 0.8 केजी पर सीएम स्क्वायर, ठीक है, मिनिमम अगर पूछता है तो, ठीक है ना। अगर सर्विस एप्लीकेशन के समय अगर पूछता है तो सर्विस एप्लीकेशन के समय ब्रेक पाइप का दबाव कितना गिरा दिया जाता है या कितना होता है, तो वहां पर लिखिए 0.8 से एक केजी, एक केजी पर सीएम स्क्वायर, ठीक है, क्या सर्विस एप्लीकेशन के समय, ठीक है। अब आप उसके बाद में आपका क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है कि फुल सर्विस एप्लीकेशन के समय कितना हो जाता है। हम एफ लिख देते हैं, फुल, फुल सर्विस एप्लीकेशन, ठीक है ना, आप लिख लीजिए अपने भाषा में फुल सर्विस एप्लीकेशन, उतना लिखेंगे जगह भी नहीं है, ठीक है। तो फुल सर्विस एप्लीकेशन के समय यहाँ पर इसको एक, एक केजी से, यानी एक केजी से डेढ़ केजी, यानी one point five KG पर सीएम स्क्वायर, ठीक है। ये फुल सर्विस एप्लीकेशन के लिए हो गया, जो आपके क्वेश्चन में है कि पूर्ण सेवा आवेदन माने फुल सर्विस एप्लीकेशन के समय ब्रेक पाइप का दबाव कितना गिरा दिया जाता है, तो डेढ़ केजी, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए एक केजी भी दिया हुआ है, तो एक केजी कंफर्म नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसमें भी एक है, इसमें भी एक है, ठीक है, तो डेढ़ केजी, ठीक है, यानी एक से डेढ़ केजी जो है फुल सर्विस एप्लीकेशन। अब उसके बाद में आता है इमरजेंसी, इमरजेंसी ब्रेक एप्लीकेशन के समय कितना होगा इमरजेंसी, तो इसमें हो जाएगा डेढ़ से तीन केजी, डेढ़ से तीन केजी पर सीएम स्क्वायर। देखिए तीन केजी जो मैंने लिखा है एल एच बी में, एल एच बी में तीन केजी, और वहीं अगर ICF रहेगा तो तीन दशमलव आठ केजी रहेगा, ठीक है ना, पर सीएम स्क्वायर। आप सीएम स्क्वायर आप लिख लेंगे, ठीक है ना। तो आप यहां से फिर से समझिए, मिनिमम सर्विस एप्लीकेशन के लिए अगर पूछता है तो 0.5 से 0.8 केजी पर सीएम स्क्वायर, और सर्विस एप्लीकेशन के लिए पूछता है तो 0.8 से 1 केजी पर सीएम स्क्वायर, और फुल सर्विस एप्लीकेशन के लिए समय पूछता है तो एक से डेढ़ केजी पर सीएम स्क्वायर। इमरजेंसी के लिए अगर पूछता है तो डेढ़ केजी से तीन केजी पर सीएम स्क्वायर, तीन केजी एल एच बी के लिए और ICF के लिए तीन दशमलव आठ केजी हो जाएगा, ठीक है ना। जहां तक विश्वास है कि समझ गए होंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट मैंने क्वेश्चन बताया है एग्जाम के दृष्टि से, इसको कॉपी में आप नोट करेंगे, ठीक है। बार बार मैं बोलता हूं कॉपी कलम लेकर के ही मेरा वीडियो देखा करें, ठीक है। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर भी कर दें अदर जगह, और नए हैं तो हंड्रेड परसेंट सब्सक्राइब कर ही लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो जो है हर जगह आपको नहीं मिलेगा। चलिए बीपी का पूर्ण रूप, बीपी का पूर्ण रूप जो है ब्रेक पाइप होता है, ये तो बहुत ही सिंपल और रनिंग क्वेश्चन है, चुटपुटिया क्वेश्चन है। बीपी का फुल फॉर्म ब्लड प्रेशर भी होता है, लेकिन वो नहीं चलेगा यहाँ। <laughs> ठीक है ना, तो क्या बोलते हैं, ब्रेक पाइप हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन छियासठ, ICF कोच के एयर ब्रेक सिस्टम में ब्रेक सिलेंडर की संख्या। अच्छा, ब्रेक सिलेंडर की क्वेश्चन क्या है कि ICF के यहाँ पर बात किया है, ICF में ब्रेक ब्रेक सिलेंडरों की संख्या कितना होता है। तो आप जानते हैं कि ICF में दो ट्रॉली लगे रहते हैं और दोनों ट्रॉली पर यहाँ यहाँ जो है दो ठो, एक ट्रॉली पर दो ब्रेक सिलेंडर अर्थात बीसी जो है लगा रहता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको ICF यहाँ पर कोच की बात किया गया है, तो एक कोच में दो ट्रॉली होते हैं तो दो दूना चार सिलेंडर हो जाएगा। ये तो सिंपल सा बात है, ठीक है। लेकिन ब्रेक सिलेंडर के बारे में, ICF के बारे में मैं बात बता दूं, इसका आंसर तो चार हो गया। लेकिन ब्रेक सिलेंडर का दबाव जो है, बीसी का दबाव अधिकतम पूछता है कि बीसी का अधिकतम दबाव कितना होता है। तो बीसी का प्रेशर जो है, बीसी का प्रेशर जो है पाँच केजी पर सीएम स्क्वायर होता है, ठीक है। और बीसी का ICF की मैं जो भी बात कर रहा हूँ ICF का बात कर रहा हूँ, ठीक है, LHB का नहीं समझ लीजिएगा। तो इसका बीसी का जो है ब्रेक सिलेंडर का दाया पूछता है, ठीक है ना, दाया पूछता है, तो ये होता है आठ इंच। कितना होता है, आठ इंच होता है, ठीक है। तथा इसका पिस्टन स्ट्रोक जो है, पिस्टन बीएमबीसी जिसको कहते हैं, पिस्टन स्ट्रोक जो है बत्तीस एम एम होता है, ठीक है ना। कहीं कहीं आपको नब्बे भी मिलता है, ठीक है। तो अधिकतम नब्बे होता है, जो नहीं पूछता है क्वेश्चन एग्जाम में, ठीक है ना, वो नहीं पूछता है। आप जानकारी के लिए नब्बे आप लिख लीजिए, ठीक है, अधिकतम। लेकिन ज़्यादातर यही क्वेश्चन पूछता है कि बीएमबीसी का पिस्टन स्ट्रोक कितना होता है, तो बत्तीस एम एम होता है। बीएमबीसी अर्थात बोगी माउंटेड ब्रेक सिलेंडर, यानी बोगी पर जो माउंट होता है ICF वाला, ठीक है ना। तो आप समझ लीजिए बत्तीस एम एम हो गया। तो ये आपका तो डिटेल हो गया इसके बारे में, बीसी के बारे में, ठीक है। अब चलिए LHB में, LHB में बी LHB की अब मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें बीसी की संख्या, बीसी मतलब ब्रेक सिलेंडरों की संख्या जो है एक ट्रॉली पर चार होते हैं, ठीक है। अर्थात <clears throat> एक डिस्क के, आप जानते हैं कि एक एक्सल पर दो डिस्क होते हैं और प्रत्येक डिस्क के लिए एक सिलेंडर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो क्या बोलते हैं, एक ट्रॉली पर चार हो जाते हैं, तो कोच में जो है आठ सिलेंडर हो जाएगा, ठीक है, आठ सिलेंडर हो जाएगा, ठीक है। और इसका दाया जो है, इसका दाया जो है दस इंच होता है, इंच। और पिस्टन स्ट्रोक जो है, पिस्टन स्ट्रोक दस एम एम होता है, ध्यान रखिएगा, एम एम, दस एम एम होता है, इंच नहीं। इंच जो है दाया होता है, पिस्टन स्ट्रोक दस एम एम होता है, ठीक है। तो दोनों को तुलना करके जब मतलब लिख लीजिएगा, ठीक है, ताकि कोई भी क्वेश्चन ICF LHB वाला कोई भी एक क्वेश्चन फंसता है तो आप कॉपी जब पलटेंगे तो दोनों आपको सामने दिखाई दे देगा, आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। इसीलिए मैं बोलता हूं कि कॉपी में नोट करते चलेंगे जो भी मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन बताता हूं, ठीक है।
और मुझसे जुड़ने के लिए या पीडीएफ प्राप्त करने के लिए कैसे प्राप्त कीजिएगा, मैं वीडियो के अंत में बताऊंगा कि टेस्ट में कैसे आप शामिल हो सकते हैं। ये तो हो गया। अच्छा, अब सड़सठ नंबर क्वेश्चन, इसमें ब्रेक पावर प्रतिशत पूछ रहा है कि यदि आपका साठ से चौवन अगर पिस्टन काम कर रहे हैं ब्रेक सिलेंडर, तो ब्रेक पावर प्रतिशत क्या होगा। या आपको क्या बोलते हैं इसको, रटने वाला क्वेश्चन है, आप रट सकते हैं। सड़सठ होगा। ब्रेक रिलीजिंग के दौरान ब्रेक सिलेंडर का हवा कहाँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार यह क्वेश्चन पूछा जाता है। जब ब्रेक रिलीज होता है तो उसका हवा जो है वायुमंडल में चला जाता है, अर्थात एटमॉस्फेयर में चला जाता है। आप गाड़ी में बैठे होइएगा तो देखिएगा सिसकारी की आवाज़ जो है निकलता है, एक बार छोड़ एक बार छोड़ता है हवा, वो तो समझिए कि ब्रेक रिलीज हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन एसीपी, देखिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया, ठीक है। यहाँ तो केवल फुल फॉर्म ही पूछा है कि एसीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो अलार्म चैन पुलिंग होता है, ठीक है, अलार्म चैन पुलिंग, ठीक है, जो सी नंबर में दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन इससे क्वेश्चन आता है कि एसीपी को मतलब कितना हम वजन या कितना भार या कितना दबाव देंगे तो एसीपी हो जाएगा, अर्थात अलार्म चैन पुलिंग हो जाएगा। आप गाड़ी में जब सफ़र करते हैं तो साइड में देखते हैं कि एकदम एक लटका रहता है, इसको खींचने पर गाड़ी रुक जाती है, अलार्म चैन, ठीक है ना। तो उसमें कितना दबाव दीजिएगा तो वह ब्रेक लग जाएगा। तो इसमें आता है सात से दस केजी, कितना आता है, सात से दस केजी अगर उसमें दबाव या भार डालते हैं, वेट डालते हैं तो आपका ब्रेक लग जाता है, ठीक है ना, अलार्म चैन यानी एसीपी हो जाता है। लेकिन इसी में दो तरह का क्वेश्चन पूछ देता है, न्यूनतम और अधिकतम, ठीक है। तो न्यूनतम अगर पूछता है तो सात केजी होगा, अधिकतम अगर पूछता है तो दस केजी होगा, उतना वेट डालिएगा, ठीक है ना। तो दोनों क्वेश्चन लिख लीजिए। एसीपी के लिए न्यूनतम वेट या भार दबाव कितना हम डालेंगे तो ब्रेक लगेगा, न्यूनतम पूछे तो सात केजी, अधिकतम अगर पूछता है तो दस केजी, ठीक है। इससे जो क्वेश्चन आता है मैं आपको सामने रख दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सत्तर number, AC three tier LHB coach बर्थों की संख्या, तो ऊपर भी हमने बताया है एलएचबी में बहत्तर हो जाएगा एसी थ्री टायर में, और चौंसठ जो दिया है ICF में दिया है, ठीक है ना, ICF का दिया है चौंसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, LHB coach में ब्रेक सिलेंडरों की संख्या, देखिए फिर यहाँ पर आ गया, अभी मैंने बताया एलएचबी में ब्रेक सिलेंडरों की संख्या जो है आठ हो जाएगा, ठीक है ना। अभी मैंने डिटेल आपको बताया जा, अगर नहीं देखे तो वीडियो को बैक करके देखें। बहत्तर number, transition coupler, transition coupler का प्रयोग जो है किसमें किया जाता है, ठीक है ना। यह जो है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं इसके बारे में जो देखिए जो डेली रनिंग क्वेश्चन आ रहा है तो उसमें मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है ना, क्योंकि डेली का डेली एक ही क्वेश्चन, ठीक है। लेकिन जिसे डिटेल रूप से आपको जानना है, इंपॉर्टेंट है, मैं उससे जरूर बताऊंगा। डेली ही आता हो और ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, मैं उसे जरूर बताऊंगा। जैसे देखिए यहाँ पर कपलर की बात किया है, ठीक है, तो कपलर बहुत सारे प्रकार के होते हैं, कौन गाड़ी में कौन सा कपलर का प्रयोग किया जाता है इसके बारे में आप जानें और कॉपी कलम को रेडी करके आप लिख लें, ठीक है, वीडियो को रोक रोक करके। और हो सके तो थोड़ा एक बार लाइक शेयर कर दें, यहाँ तक वीडियो में बने हैं तो। चलिए, तो ट्रांजिशन कपलर, तो ट्रांजिशन कपलर जो है लोकोमोटिव में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अगर और अब यहाँ पर हम आप कॉपी में लिखिए कि एल एच बी में, एल एच बी में कौन से कपलर्स का प्रयोग किया जाता है, तो उसमें H type C B C, H type C B C centre buffer coupler का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। और क्या बोलते हैं, गुड्स, गुड्स में जो है E type, E type C B C का प्रयोग किया जाता है। गुड्स मतलब कि वैगन में ई टाइप सी बी सी का प्रयोग किया जाता है, ध्यान दीजिएगा। और ICF, ICF में कौन सा कपलर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, तो इसमें आप जान ही रहे हैं कि स्क्रू कपलिंग का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, स्क्रू कपलिंग का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और एक आता है आपको डेमू मेमू, ठीक है ना, D M U, D M U diesel multi unit, तो इसमें सेकू कपलर का प्रयोग किया जाता है। कौन सा? सेकू कपलर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब आ जाता है आपको वंदे भारत, वंदे भारत, वंदे भारत में कौन सा कपलर का प्रयोग किया जाता है। देखिए जितने भी बताया वन टू थ्री फोर फाइव सारे के सारे इंपॉर्टेंट कपलर आप जरूर नोट कर लेंगे, ठीक है। वंदे भारत में कौन सा कपलर का प्रयोग किया जाता है, तो इसमें सेमी परमानेंट कपलर का प्रयोग किया जाता है। कौन सा? सेमी, मेरी आवाज को सुनकर लिखिए, मैं उतना नहीं लिख पाऊंगा। Semi permanent coupler, semi permanent coupler का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और इसी में फिर लिखिए, यह जो सेमी परमानेंट जो कपलर है इसो इसे जो है डेलेनर कंपनी द्वारा बनाया जाता है। किसके द्वारा बनाया जाता है? डेलेनर, डेलेनर कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। इसीलिए इस कपलर को डेनेलर, डेलेनर, डेलेनर भी, डेलेनर भी कपलर भी कहा जाता है, ठीक है। फिर से सुन लीजिए, वंदे भारत का कपलर जो है सेमी परमानेंट कपलर का प्रयोग किया जाता है, जिसे डेलेनर कंपनी द्वारा बनाया जाता है, इसलिए इसे डेलेनर भी के नाम से भी जाना जाता है या डेलेनर भी कपलर भी कहा जाता है, ठीक है। इसे आप लिख लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट मैंने डीपली क्वेश्चन बताया है, इसको आप लिखेंगे और एकदम रट लेंगे, ठीक है।
और इसके बाद के जो संडे को जो टेस्ट होने वाली है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला न्यू क्वेश्चन आप लोग को भेजेंगे, व्हाट्सअप से क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। अपना तैयारी जो है अच्छे ढंग से करें, कम से कम आपको साठ से अबव नंबर आना चाहिए, ठीक है ना। ऐसे भी पास मार्क जाने जान ही रहे हैं कि चौंसठ होता है, तो चौंसठ से अगर कम नंबर आता है आपको टेस्ट में तो समझिए कि आप मतलब क्या हैं, तो आप खुद ही सोच सकते हैं, हम कैसे कह सकते हैं कि आप फेल हैं, ठीक है। तो साठ चौंसठ से एबव नंबर लाने का प्रयास कीजिए। जो अभी मैंने रिजल्ट बनाकर भेजा है आप वीडियो जाकर देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। बीएसएस हैंगर पाया जाता है। देखिए बीएसएस हैंगर जो है या बीएसएस पिन जो भी सब है बीएसएस वाला, ये सब ICF में मतलब प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना, ध्यान में रखेंगे। बीएसएस हैंगर या बीएसएस पिन जो है ICF में प्रयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चौहत्तर, कैसनो बाईस एचएस ट्रॉली में किस प्रकार के साइड बैरियर का प्रयोग, बहुत देखिए सब में आते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, लगभग सब सेट में आ जाते हैं, ठीक है। और सब सेट में मैं बताता भी हूँ, इसमें और डिटेल नहीं, केवल आप जानिए पीयू टाइप का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पचहत्तर, एस डब्ल्यू टी आर से या फुल फॉर्म पूछ रहा है कि एस डब्ल्यू टी आर का फुल फॉर्म क्या हो जाता है। The single wagon test ring, ठीक है, कहीं कहीं डब्ल्यू हटा देता है, ये सी टी आर से क्या समझते हैं, एस डब्ल्यू हटा करके डब्ल्यू के जगह पर सी लिख देता है, एस सी टी आर, ठीक है। The single car test ring, यहाँ पर सी के जगह पर डब्ल्यू दिया है, the single wagon test ring, या दोनों लिख लेंगे, ठीक है ना, सिंगल वैगन टेस्ट रिंग या सिंगल कार टेस्ट रिंग। तो कार वाला जो है आपको कोचिंग वाला में पूछता है और वैगन वाला में डब्ल्यू लगता है। समझ गए होंगे जहां तक आपको हमको मतलब कि विश्वास है। ये आपका हो गया पचहत्तर नंबर क्वेश्चन। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो ये मैथ का क्वेश्चन आ गया, ठीक है ना। मैथ का क्वेश्चन तो सारा के सारा क्वेश्चन चुटपुटिया क्वेश्चन है, मुंह जबानी बनने वाला है। और इस टाइप का अगर मैथ आप लोग नहीं बना पाते हैं तो समझिए कि मैथ कुछ नहीं बनाते हैं, ठीक है। तो इसमें वर्गमूल पूछ रहा है जो सेवन सिक्स में हम लोग पढ़े हैं, ठीक है ना। तो ये पैंतीस का वर्गमूल है, वर्गमूल निकाल कर देख सकते हैं। ये देखिए इसमें बहुत लोग कंफ्यूज कर गए होंगे, गलत भी हो गया होगा। दो जोड़ दो भागा दो, ठीक है ना। यह जो है बहुत लोग जो है पहले बोर्ड मास जो पढ़े होंगे, ये जो है फाइव सिक्स में पढ़ा जाता है यह, ठीक है ना। तो पहले जो है क्या होता है, जोड़ जोड़ घटाव गुना भागा ये सब होता है ना। तो पहले कभी भी भागा की क्रिया किया जाता है तो गुना का तब जोड़ का तब घटाव का हम लोग प्रयोग कर मतलब उपयोग करते हैं, ठीक है। और ये तीनों में अगर कहीं का है तो पहले का की प्रक्रिया करेंगे, उसके बाद में सब प्रक्रिया करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर पहले भागा की क्रिया होगा, तो दो में दो भागा करेंगे तो एक आ जाएगा, और एक में फिर हम दो जोड़ेंगे तो तीन आ जाएगा, इसलिए इसका आंसर तीन हो जाएगा, ठीक है ना। जहां तक समझ गए होंगे, पहले भागा की क्रिया करेंगे तब जोड़ का करेंगे, ठीक है ना। हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र। तो वृत्त का क्षेत्रफल आप जान ही रहे हैं, पाई आर स्क्वायर होता है, ये तो आपको सिक्स से सेवन में पढ़ना है। वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, वृत्त का परिधि टू पाई आर, ठीक है ना, ये सब तो पहले ही पढ़े हैं ना। अब चलिए सेवन नाइन, सेवन नाइन ये जो है बहुत ही हल्का जो है, ए, क्या बोलते हैं इसको, रीजनिंग बोलते हैं, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर जो है एक का क्यू एक होगा, तीन का क्यू तीन तीन का सत्ताईस, बाकी देखिए तीन एक तीन पाँच जो विषम संख्या है उसी का यह क्यू किया है, फिर सात, फिर नौ, ठीक है ना, तीन एक तीन पाँच सात नौ जो विषम संख्या उसी का क्यू किया है, ठीक है ना, दो के अंतर आ रहा है इसमें, तो सा, सात का हो गया, नौ का यहाँ पर हो जाएगा, नौ नवा एक इक्यासी या इक्यासी नवा नौ का नौ, नौ अठे बहत्तर, यानी सी नंबर हो जाएगा। ये तो मुँह जबानी क्वेश्चन बनने वाला है, ठीक है ना, ये कोई बड़ा बड़ी बात नहीं है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अस्सी नंबर देखिए यहाँ का पूछ क्वेश्चन पूछा है, ठीक है ना। तो देखिए इस तरह ले जाइए, बारह तेरह चौदह पंद्रह, ठीक है ना। तो पंद्रह कहाँ है, ये है, मार देंगे, बात खत्म। समबाहु त्रिभुज का परिमाप पूछ रहा था, परिमाप का मतलब होता है तीनों भुजाओं का योग, ठीक है ना। तो तीनों भुजाओं का समबाहु, समबाहु का मतलब सभी भुजा बराबर है, समद्विबाहु जिसकी दो भुजा बराबर है, विषमबाहु जिसकी कोई भुजा बराबर नहीं हो, ठीक है ना। समबाहु त्रिभुज जिसकी सभी भुजा बराबर हो, समद्विबाहु जिसकी दो बाहु यानी दो भुजा बराबर हो उसके समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। विषमबाहु, विषमबाहु का मतलब सारे के सारे भुजा विषम होगा अर्थात बराबर नहीं होगा, उसे हम विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं, ठीक है। समकोण त्रिभुज जिसका एक कोण समकोण होगा उसे समकोण त्रिभुज कहते हैं। इस टाइप से बहुत सारे त्रिभुज होते हैं, ये तो सब नीचे ही क्लास में पढ़ना है, ये कोई आप लोग के लिए बड़ी बात नहीं है। तो समबाहु त्रिभुज का मतलब परिमाप पूछ रहा है, तो तीनों भुजाओं को जोड़ कर दीजिए या तीन से इसमें तीन से गुना कर दीजिए। तो तीन से अगर गुना करते हैं तो नौ तिरका सत्ताईस के साथ तीन तीन नौ और दो ग्यारह, मतलब कि एक सौ सत्रह हो रहा है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ भुलवाने के लिए एक सौ सत्रह यहाँ और यहाँ दोनों दे दिया है, ठीक है ना। कंफ्यूज करने के लिए या जल्दीबाजी जो मारते हैं वो जल्दीबाजी में टिक मार कर देंगे, सत्रह देखेंगे फट मार देंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर परिमाप पूछ रहा था, परिमाप में एस क्यू मतलब स्क्वायर नहीं होगा, जब हम क्षेत्रफल निकालेंगे तब स्क्वायर होता है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर परिमाप में स्क्वायर नहीं होता है, इसलिए इसका ए आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। समझ गए होंगे जहां तक हमको विश्वास है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैथ का क्वेश्चन जो है कोई ज़्यादा भारी, अधिकांशतः कैलकुलेशन आता है। बहुत सारे मेरे भाई जो है क्वेश्चन करते हैं कि मैथ का भी सर पीडीएफ दीजिए, मैथ, तो मैथ ऐसे मैं क्या बोलते हैं, मैथ का वीडियो मैंने डाला है प्लेलिस्ट में, मैथ वाला में जाके आप देख सकते हैं, ठीक है ना। और भी मैथ का मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, डालूंगा, ठीक है। लेकिन मैथ कोई हार्ड नहीं पूछता है, अगर मैथ मैट्रिक लेवल तक अच्छा है आपका कैलकुलेशन विशेष करके ठीक है तो मैथ के लिए कोई टेंशन नहीं रहता है, ठीक है। चलिए हम तिरासी नंबर, यह अनुपात समानुपात वाला क्वेश्चन है, या एक्स अनुपात, एक्स अनुपात चार या समानुपात के मतलब बराबर होता है चौबीस अनुपात छियानवे, ठीक है। तो इसको कटा लीजिए, चौबीस चौका छियानवे, ठीक है। और कोना कानी गुना कीजिएगा तो फोर एक्स, फिर इधर से एक्स बराबर तो चार चार कट जाएगा ना, तो यहाँ से भी आप काट सकते हैं, एक्स बराबर वन आंसर इसका आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब चौरासी नंबर क्वेश्चन देखिए, चौरासी में क्या कर रहा है कि जीरो पॉइंट वन फाइव का पंद्रह प्रतिशत, ठीक है। तो जीरो पॉइंट वन फाइव का मतलब कि गुना पंद्रह प्रतिशत, तो पंद्रह प्रतिशत का मतलब बाटा सौ होता है, इसको भी दशमलव उड़ा दीजिए तो इसमें भी दो गो जीरो पड़ जाएगा, अर्थात नीचे कितना जीरो हो गया, एक दो तीन चार, यानी चार अंक के बाद दशमलव पड़ जाएगा। तो पच्चीस पच्चीस यहाँ कितना होता है, पच्चीस पच्चीस यहाँ दो सौ पच्चीस होता है, ठीक है, दो सौ पच्चीस होता है। और चार गो जीरो नीचा है तो चार गो अंक के बाद हम दशमलव दे देंगे, तो एक दो तीन, एक और जीरो दे दीजिए, यहाँ पर दशमलव दे दीजिए यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया। देखिए कहाँ दिया हुआ है, ए नंबर में दिया हुआ है, ठीक है ना। तो इसका ये हो गया। ये सिंपल सिंपल मैथ का क्वेश्चन है, कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए फिर यहाँ पर आ गया, आपको पहले गुना का क्रिया करेंगे, दो दूनी चार, और चार को दो में से हम जब घटाएंगे तो माइनस दो आएगा, जो ए नंबर में आप देख रहे हैं। ये सब मुंह जबानी बनने वाला क्वेश्चन है। चलिए अब देखिए यहाँ पर जीके क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति कौन है। देखिए जब का यह क्वेश्चन था तब का यह दिया हुआ है, लेकिन अभी जो है क्या बोलते हैं, द्रौपदी मुर्मू जो है अभी राष्ट्रपति हैं, आप जान ही रहे हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ये जब का क्वेश्चन है, रामनाथ कोविंद जी थे तो तब का है, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा छत्तीसगढ़ राज्य की राजधानी है, ठीक है, तो यह रायपुर हो जाएगा, जो सी नंबर में आप देख सकते हैं। ये सब जी के क्वेश्चन है, वो चटपट आप मार दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ताजमहल किसके याद में बनाया गया था, तो आप इतिहास पहले पढ़े ही है, तैयारी पीरियड में जब नौकरी में आने से पहले इसको तो रट करके आप गर्दा छोड़ा दिए थे, हम जान रहे हैं। तो मुमताज महल इसका हो जाएगा, जो ए नंबर में दिया हुआ है, ठीक है। अब चलिए यह डिपार्टमेंटल क्वेश्चन आ गया।
देखिए डिपार्टमेंटल क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन एक कर्मचारी भाई का पूछ रहे थे कि डिपार्टमेंटल में कौन कौन से सर आते हैं। तो डिपार्टमेंटल में जितने भी देखिए, डिपार्टमेंटल में जैसे आपको बता दें एस एफ जैसे पूछ रहा है, रेलवे एक्ट उन्नीस सौ अड़तालीस, एस एफ जितना भी दिया है, रेल आचरण उन्नीस सौ छियासठ, रेलवे एक्ट उन्नीस सौ अड़तालीस, ठीक है, पास पीटीओ इंसेंटिव और क्या बोलते हैं उसको, राजभाषा, ठीक है, ये सब जितने भी क्वेश्चन है ये सब डिपार्टमेंटल के अंतर्गत आते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो इसमें कह रहा है कि एस एफ ग्यारह का प्रयोग, तो इसमें एस एफ ग्यारह जो है माइनर पेनाल्टी इसका होता है, माइनर पेनाल्टी मतलब एस एफ ग्यारह में दिया जाता है, ठीक है। एस एफ वाला मैं वीडियो मैंने बनाया है, उसमें जाकर देखें, प्लेलिस्ट में जाकर के पूरा डिटेल में मैंने बताया है। टोटल एस एफ जितना है एक से लेकर ग्यारह तक, ग्यारह के ए बी सी डी जो भी है सब मैंने बताया है उसमें, ठीक है ना। उसमें प्लेलिस्ट में जाकर के देखें वीडियो। आज जो भाई पीडीएफ लिए हैं वो रेलवे एक्ट उन्नीस सौ अड़तालीस वाला, ठीक है, डी एंड ए आर वाला जो रूल जो मैंने पीडीएफ दिया है उसको आप जाकर के पढ़ें, फिर मैं डिटेल बताऊंगा, वीडियो लंबे हो जाएंगे। चलिए, यहाँ पर क्या है नब्बे नंबर में, क्या छुट्टी कर्मचारियों का अधिकार है, ठीक है, तो हाँ है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा मिस कर गया था, या इसका आंसर शीट जो है शायद हम बी चेक करा दिए हैं, तो एक आध को शायद होता है, इसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। जहाँ पर सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन जो बनाया जा रहा है, बताया जा रहा है, तो शायद एक साथ मिस हो जाता है, टाइपिंग वो गड़बड़ हुआ है, ठीक है ना। लेकिन रेल कर्मचारी का छुट्टी का अधिकार है, इसका आंसर ए होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इक्यानवे, पितृत्व अवकाश किसे, देखो पितृत्व अवकाश जो है किसे मिलता है, पेटेंटी लीव, तो यह जो है मेल सर्विस वाले को मिलता है, मेल अप्लाई, मेल क्या बोलते हैं, मेल इम्प्लाइज ओनली, मतलब पिता को मिलता है, माता को नहीं मिलता है, माता को मातृत्व अवकाश मिलता है, ठीक है ना। तो यह मेल वाले को मिलता है, फीमेल वाले को नहीं मिलता है, ठीक है ना। नामे है पितृत्व अवकाश, यानी पिता को मिलता है, ठीक है ना। अब यहाँ आ गया S F five, S F five जो हम मेजर पेनाल्टी के लिए प्रयोग करते हैं, बड़ी शास्ति के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। फिर मैं कहूँगा कि डी एंड ए आर वाला रूल जाकर पीडीएफ निकाल कर पढ़ लेंगे, उसमें पूरा डिटेल में दिया हुआ है, या जो वीडियो देखते हैं डी एंड ए आर वाला वीडियो जाकर देख लेंगे, ठीक है ना। एस एफ फाइव जो है मेजर पेनाल्टी के लिए होता है, इसको जो है मतलब दस दिन में जो भी है इसका सबूत जितना भी है सब जमा करना पड़ता है। टोटल मैं डिटेल बताया हूँ, उसमें जाकर देखेंगे, क्योंकि मैं वीडियो लंबा नहीं करना चाहता। चलिए, तो इसमें आया अब तिरानवे नंबर, कह रहा है कि ICF कोच का एक्सल माउंटेड डिस्क ब्रेक दिया गया है। नहीं भाई, ICF में एक्सल माउंटेड डिस्क ब्रेक नहीं दिया गया है, ठीक है ना, LHB में दिया गया है, LHB में जो है डिस्क ब्रेक दिया गया है, ठीक है ना। इसमें ब्रेक पैड लगे रहते हैं, एक एक्सल पर दो डिस्क ब्रेक लगे रहते हैं, ठीक है। डिस्क ब्रेक के बारे में थोड़ा सा आपको मैं समझा दूं, क्योंकि डिस्क ब्रेक से क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं।
ठीक है। तो डिस्क ब्रेक में यहाँ पर फिंस लगे होते हैं। क्वेश्चन आता है कि डिस्क ब्रेक में फिंस जो लगे रहते हैं किस उद्देश्य के लिए लगाया जाता है, क्यों लगाया जाता है, ठीक है। तो यह मुख्य रूप से कूलिंग के लिए लगाया जाता है। किसके लिए? कूलिंग के उद्देश्य से लिए लगाया जाता है, क्योंकि ब्रेक जब लगता है तो यह गर्म हो जाता है, तो ठंडा होने के लिए या कूलिंग के दृष्टि से इसको लगाया जाता है। ऑप्शन में आपको रहेगा कि वेट को कम करने के लिए भी लगाया जाता है, लेकिन वेट जो है जब कूलिंग नहीं रहेगा तब हम वेट को मारेंगे। जब हाँ, वजन को कम करने के लिए फिंस जो है गैप जो बीच में होता है, लेकिन यहाँ पर मुख्य रूप से कूलिंग के लिए लगाया जाता है, ठीक है। और इसकी मोटाई जो है 110 एम एम होता है, डाया जो है 640 एम एम होता है, ठीक है। यह ग्रे कास्ट आयरन का बना होता है, ठीक है। और दोनों डिस्क के बीच की दूरी जो है कितना होता है, तो दस सौ, दस सौ तीस एम एम होता है, ठीक है। और यहाँ पर जो व्हील होता है तो व्हील और डिस्क के इनर फेस के बीच की दूरी कितना होता है, तो 175 एम एम होता है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है डीपली मैंने बता दिया इस सबको, ये सब पूछता है, ठीक है ना। इसका डाया 640, मोटाई 110, या ग्रे कास्ट आयरन का बना होता है। इसमें फिंस जो है कूलिंग के उद्देश्य से लगाया जाता है। दोनों डिस्क के बीच की दूरी जो है 1030 होता है और व्हील एंड क्या बोलते हैं इसको, डिस्क के इनर फेस के बीच की दूरी जो है 175 एम एम होता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन चौरानवे नंबर, एल टाइप के कंपोजिट ब्रेक ब्लॉक बदल देना चाहिए अगर वह पहना जाता है, मतलब कि अगर वह घिस जाए कितना तक एल टाइप तो उसको बदल देना चाहिए, ठीक है। तो एल टाइप को जो है 10 एम एम घिस जाता है तो उसे बदल देना चाहिए, और के टाइप 12 एम एम घिस जाए तो बदल देना चाहिए, और सी I type, C आई के मतलब cast iron, C I type वाला जो है वह 20 एम एम अगर घिस जाता है तो उसे बदल देना चाहिए, ठीक है। के टाइप 12, सी I type 20 और एल टाइप 10 एम एम घिस जाए, घिस करके मतलब शेष बच जाए तो उसे बदल देना चाहिए, ठीक है। सी आई का मतलब cast iron, cast iron type का जो रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पंचानवे नंबर, ICF के अंतिम भाग पर पीली पट्टी क्या दर्शाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह बार बार पूछा जाता है। तो ICF का जो कोच होता है, लास्ट वाला कोच के पीछे देखिए कि इस तरह का क्रॉस किया हुआ पीला पट्टी को दर्शाया गया है। तो इसका मतलब होता है एंटी टेलीस्कोपिक, अर्थात इस कोच के बाद में कोई कोच नहीं है, ठीक है ना। एंटी टेलीस्कोपिक के बहुत ज्यादा पूछा जाता है क्वेश्चन, इसे नोट कर लेंगे। यूएसटी पता लगाने में कौन सा दोष? तो यूएसटी जो है आपको इंटरनल क्रैक को चेक करता है। जो एक्सल होते हैं, एक्सल के बीच में जो इंटरनल क्रैक होते हैं जो पता नहीं चलता है, उसको चेक करने के लिए हम यूएसटी अर्थात अल्ट्रासोनिक टेस्ट का प्रयोग हम लोग करते हैं। जो यहाँ से और यहाँ तक तार जब लगाएंगे, यहाँ पर जो मशीन लगा रहता है, जब तार को जब इधर दोनों तरफ सटाएंगे, यहाँ पर ग्राफ चलेगा, ग्राफ में क्रॉस होगा, समझ में आ जाएगा कि भाई यहाँ।
मतलब क्रेक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर संतानवे, बीजी, बीजी के मतलब broad gauge, BG bogie wagon पर एक ही धुरा पर चार पहिया ट्रॉली के लिए नए व्हील ट्रेड व्यास में अनुमेय भिन्नता। देखिए यहाँ पर मैं सब बता दे रहा हूँ, ठीक है ना, आप लिख लेंगे। देखिए एक ही धुरी पर कह रहा है तो धुरी मतलब एक ही एक्सल पर, तो पांच हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं पहले कोच की बता देता हूं, तो मैं गुड्स का बता दूंगा ताकि सब में नहीं बताना पड़े, यहीं पर आप लिख लेंगे, ठीक है ना। तो पहले मैं कोच का मैं बताता हूं। कोच का अगर एक ही एक्सल पर अगर पूछता है, कोच के लिए केवल एक ही एक्सल पर, तो एक एक्सल पर अगर दोनों मतलब ए, क्या बोलते हैं इसको, एक ही एक्सल पर दोनों व्हील के दाया में अंतर, ठीक है, तो 0.5 mm हो जाएगा, ठीक है। और एक ही एक ही ट्रॉली या क्या बोलते हैं उसको, बोगी, एक ही ट्रॉली या एक ही बोगी में अगर पूछता है किसके में, कोच में, तो ये हो जाएगा आपको पांच एम एम। कितना हो जाएगा, पांच एम एम। और एक कोच में अगर पूछता है, कोच में, तो यह तेरह एम एम हो जाएगा। इसमें या कोच की मैं बात कर रहा हूं, पैसेंजर के लिए मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। तो एक ही एक्सल पर पॉइंट फाइव, एक ट्रॉली या क्या बोलते हैं बोगी तो पांच एम एम, और कोच में अगर पूछता है तो तेरह एम एम। इसको नोट कर लेंगे, ठीक है। अब मैं गुड्स के बारे में मैं बताऊंगा, ठीक है। गुड्स मतलब कि वैगन, ठीक है, गुड्स यानी वैगन का मैं बताऊंगा। तो वैगन में अगर चलिए, वैगन में भी एक ही अगर एक्सल पर अगर पूछता है, एक ही एक्सल पर, तो इसमें भी 0.5 एम एम होता है, ठीक है। और एक ही ट्रॉली या बोगी में अगर पूछता है, बोगी में ट्रॉली या बोगी कुछ भी कह सकते हैं, तो इसमें जो है तेरह एम एम होता है, ठीक है। अगर एक वैगन में अगर पूछता है वैगन, तो इसमें 25 एम एम हो जाता है। कितना होता है, 25 एम एम हो जाता है। ध्यान में रखेंगे, कोच वाला अलग लिखेंगे, उसी के बगल में इसको लिखेंगे, ठीक है ना। और कैसे लिखेंगे हर एक वीडियो में मैं बताता हूं। फिर मैं बता देना चाहता हूं कि जब आप क्वेश्चन लिख लिख रहे हैं, नोट्स तैयार कर रहे हैं, तो आप ब्लू कलम से लिख रहे हैं, और जब आप इस एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो मैं बताता हूं, ठीक है, तो क्या बोलते हैं उसको जो है अपने कलम का रंग चेंज कर देंगे, रेड या ब्लैक ले लेंगे, वहां पर जो है एक्स्ट्रा क्वेश्चन बताए यहाँ पर नोट लिख देंगे, नोट लिख करके तीर का निशान बनाएंगे और जितने भी मैंने बताया एक्स्ट्रा क्वेश्चन उसको वहां लिख देंगे, ताकि आपको क्वेश्चन मिले, जब देखने जाइए तो सारा क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये सब याद करने का बहुत सारा अच्छा तरीका है, ठीक है। एक तो मैंने पीडीएफ दिया, फिर उसको आप पढ़े, फिर मैंने टेस्ट कराया, टेस्ट को आप उसको मतलब दिए, जो गलत हुआ आपके दिमाग में अटैक किया कि यह क्वेश्चन गलत हो गया।
ठीक है, फिर कल होकर के उस क्वेश्चन को देखेंगे, जब टेस्ट आप देते हैं, फिर मैं वीडियो बनाता हूँ, तो जब वीडियो को देखेंगे तो एक बार सुनेंगे, सुन करके फिर उसको कॉपी में नोट करेंगे, कॉपी में नोट करके फिर उसको एक बार पढ़ेंगे। देखिए कितना बार हो गया, अगर एक एक बार ही सारा प्रक्रिया कर रहे हैं तो भी आपको चार पांच बार हो गया और आपका क्वेश्चन याद हो जाता है। लेकिन आप लोग जो है पर डे अपना जो भी नोट्स बनाए हैं उसको जो है एक बार पढ़ने का प्रयास कीजिए। मैं उधर भी मैंने बताया था कि चार या पांच प्रकार के कॉपी आप तैयार कीजिए। एक तो आप नोट्स जो हम एक क्या बोलते हैं ICF LHB वाला एक अलग बनाइए, वेल्डर से संबंधित जो ITI से संबंधित जो क्वेश्चन आता है उसको अलग बनाइए, डिपार्टमेंटल के लिए एक अलग कॉपी बनाइए, ठीक है। इस प्रकार से अपना से जो आपको अच्छा क्वेश्चन लगता है उसके लिए एक अलग कॉपी बनाइए, ठीक है। इस तरह करके चार पांच कॉपी बनाइए अपने हिसाब से और सभी कॉपी को पर डे एक पेज पढ़ने का प्रयास कीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट समय, तो ये तो आप समझ गए ICF पैसेंजर और गुड्स का। अब इसी से क्वेश्चन आएगा, सब में मैं नहीं बताऊंगा, धाए धाए मारते चलूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आपने क्वेश्चन किया है, बीजी वैगन की बात किया है, एक ही एक्सल पर बात किया है तो पाँच एम एम हो जाएगा। अब पहिया बदलते समय वोगल वैगन के एक ही ट्रॉली की बात किया है तो ट्रॉली में आपको क्या बताया तेरह एम एम हो जाएगा। वैगन के यहाँ पर वैगन का बात किया है, ठीक है ना। लेकिन वहीं अगर यहाँ पर कोच रहता तो पाँच एम एम हो जाता। अभी मैंने बताया ऊपर, वीडियो को बैक करके फिर से देख सकते हैं। निन्यानवे पहिया बदलते समय बोगी वैगन पर, यानी वैगन में यह पूछ रहा है, ठीक है ना। अगर वैगन में अगर पूछ रहा है तो पच्चीस एम एम हो जाएगा, ठीक है ना। एक्सल पर अगर पूछे तो पॉइंट फाइव, ट्रॉली में अगर पूछता है तो तेरह एम एम, और वैगन में पूछता है तो पच्चीस एम एम, ठीक है। और कोचिंग में अभी हमने बताया, ठीक है ना, रट लीजिए, बार बार बताने का मकसद मेरा ही है कि बार बार बताऊंगा तो वीडियो देखते में आपको रटा जाए। कोचिंग वाला एक ही एक्सल पर पूछता है तो पॉइंट फाइव, एक ट्रॉली में पूछता है तो पाँच, और कोच में पूछता है तो तेरह, ठीक है। चलिए सौ नंबर, ड्रा सुस्त वार यानी स्लैंक ड्रा वार फिटेड ऑन, मतलब किसमें फिट किया जाता है स्लैंक ड्रा वार, तो यह बीएलसी में जो है फिट किया जाता है, ठीक है। चलिए ये सब रटने वाला क्वेश्चन है। अब चलिए राजभाषा का क्वेश्चन आ गया। कह रहा है कि वर्तमान में कितनी भाषाएं संविधान के अनुसूची सूची में, तो एकदम चुटपुटिया क्वेश्चन है, हमेशा आता है या बाईस। देखिए राजभाषा से कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए, जो हिंदी भाषी है हमको जहाँ तक, जो दक्षिण भारत वाले हैं उन्हीं से शायद छूटेगा क्वेश्चन, ठीक है ना। राजभाषा का एक ही नहीं, कई कई पीडीएफ मैंने आप लोगों को भेजा है, बहुत तरह का। एक होता है कि एक राजभाषा का एक पीडीएफ नहीं, चार पांच पीडीएफ भेजे हैं, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सब भेजे हैं, आप देख लीजिएगा। चलिए हिंदी किस लिपि में लिखी गई है, तो हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी गई है, तो बहुत पहले से आप जानते आ रहे हैं। तीन नंबर, ग्लोट शेड्यूल में कौन सा विदेशी भाषा है, मतलब कौन सा विदेशी भाषा है, चलिए इसके बारे में मैं बता दूं।
देखिए विदेशी भाषा इसमें अंग्रेजी दिया है कि नहीं, नहीं दिया है, तो इसमें नेपाली हो जाएगा। कहीं कहीं आपको कंफ्यूजन के लिए अंग्रेजी भी दे देता है, लेकिन अंग्रेजी नहीं रहता अधिकांशतः। जहां विदेशी क्वेश्चन करेगा कि विदेशी भाषा हमारे मतलब कि 22 भाषाओं में से कौन सा एक भाषा है जो विदेशी भाषा है, तो वह नेपाली है, ठीक है ना, नेपाली है। अंग्रेजी ऑप्शन में नहीं रहेगा, अगर रहता भी है तो आप नेपाली ही मारेंगे, ठीक है। अब चलिए, हर साल हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो 14 सितंबर को मनाया जाता है। एकदम ही तो रनिंग क्वेश्चन है, लगभग सब सेट में आ ही जाते हैं, ठीक है। 5 नंबर में कार्यालय भाषा नियम प्रदत्ताओं के अनुसार 3 क्षेत्र कौन सा है? तीन क्षेत्र ए बी सी यानी क ख ग, यानी 3 क्षेत्र है, A region, B region and C region, ठीक है। इसमें कोई ए नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। 5 नंबर का C, red blue and green, ठीक है। चलिए ये जो दिया है कार्यकारी नियम भाषाओं में प्रयुक्त 3 क्षेत्र है। देखिए रेड ब्लू ग्रीन यानी ए बी सी भी होता है, रेड ब्लू ग्रीन भी होता है, आप दोनों को याद रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि नाम नोटिस सुनवाई प्रयुक्त भाषा क्रम कौन क्या है, ठीक है। तो इसमें जो है नाम नोटिस जो भी है तो पहले हम क्षेत्रीय भाषा को देंगे, पहले हम क्षेत्रीय देंगे, फिर हिंदी देंगे, तब हम इंग्लिश को देंगे, ठीक है। तो रीजनल लैंग्वेज, तो उसके बाद हिंदी, उसके बाद में हम इंग्लिश को देंगे, ठीक है। इसलिए इसका आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। 7 नंबर, तमिलनाडु किस क्षेत्र में आता है, ठीक है। तो इसके बारे में भी मैंने डिटेल रूप से पिछला वीडियो में बताया था, लेकिन यहाँ पर भी मैं बता देता हूँ एक बार कि <clears throat> देखिए यहाँ पर ए, यहाँ पर बी सी यानी 3 रीजन होते हैं, यानी 3 क ख ग 3 गो होता है क्षेत्र। तो ए क्षेत्र में जो है वैसे स्टेट या राज्य आते हैं जिसका भाषा जो है हिंदी है, यानी अर्थात शुद्ध हिंदी है, ठीक है ना, वह ए क्षेत्र में आते हैं, यानी क क्षेत्र में आते हैं, ए रीजन में आते हैं, ठीक है। और बी क्षेत्र में वैसे स्टेट आते हैं जिनकी भाषा हिंदी से मिला जुला हो, उसको हम बी क्षेत्र में रखते हैं, ठीक है। इसके लिए मैंने बनाया था ट्रिक कि पंगु दमन महा चंडी चंडी आ दादर दादर नगर को खा चंडी, ठीक है। प से पंजाब, गु से गुजरात, दमन माने दमन दीव, महाचंडी महाराष्ट्र, चंडी से चंडीगढ़, दादर नगर यानी दादर और नगर हवेली को खा चंडी, खा माने ख क्षेत्र, चंडी माने चंडीगढ़, ठीक है। तो कहने का मतलब ये जो है बी क्षेत्र में आते हैं। ए क्षेत्र तो आप जानिएगा जिसका हिंदी शुद्ध भाषा हिंदी है, ठीक है, बी क्षेत्र में है जिसे हिंदी से मिला जुला है, ये पंजाब, गुजरात, दमन एवं दीव, चंडीगढ़, दादर और नगर हवेली, ठीक है, ये सब जो है हिंदी से मिला जुला है। ये दोनों को छांट दीजिए, बाकी सब सी ग्रुप में आते हैं। ठीक है, ऐसे भी जानने के लिए दक्षिण भारत के जितने भी हैं स्टेट या इधर भी हैं, क्या पश्चिम बंगाल, असम, ये भी जो है सब सी क्षेत्र में आते हैं। ये सब मोटा मोटी आपको कॉमन सेंस से बाकी ट्रिक लगाने की बात है। ठीक है, इतना भी अगर ध्यान में रहेगा तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ठीक है, जिससे आपका क्वेश्चन यहाँ पर तमिलनाडु तो सी क्षेत्र में आ जाएगा, पंगु दमन महाचंडी दादर नगर को खाचंडी, तो पंगु प से पंजाब, पंजाब बी क्षेत्र में आता है। ठीक है, इस तरह आप मार लीजिएगा ध्यान दे, अगर ट्रिक याद रहेगा तो पंगु दमन महाचंडी दादर नगर को खाचंडी। संविधान के किस अनुच्छेद में न्यायालय इत्यादि में में प्रयोग की जाने वाले भाषा के संबंध में प्रावधान है? ठीक है ना, तो ये जो है अनुच्छेद की आर्टिकल की बात कर रहा है तो इसका बी हो जाएगा तीन सौ अड़तालीस से तीन सौ उनचास। ठीक है ना, इसका बी आंसर हो जाएगा, बी नंबर आप देख सकते हैं। चलिए दस नंबर क्वेश्चन, जब संविधान के संविधान को जब अंगीकृत किया गया था प्रारंभ में कह रहा है कुछ भाषाओं में जो अभी बाईस जो भाषा है उसमें उस समय कितना मतलब भाषा को शामिल किया गया था। जब संविधान को अंगीकार मतलब अंगीकृत किया गया था उस वक्त प्रारंभ में आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को शामिल किया गया था, तो उस समय मात्र जो है शुरू शुरू में चौदह ही भाषा थे, बाद में धीरे धीरे सब जुड़ते गए और बाईस भाषा टोटल अभी अभी के डेट में बाईस भाषा जो है टोटल जो है संविधान में है। ठीक है ना, तो आप यहाँ तक मेरा वीडियो समाप्त होता है। ठीक है, यहाँ नीचे सब आंसर दिया हुआ है जो मैं भेजता हूँ टेस्ट उसके लिए। तो आपको मैं बता दूं, मुझसे जुड़ने के लिए जो है इस व्हाट्सअप नंबर पर आप कांटेक्ट करेंगे, छियानवे तिरानवे संतावन चौदह छब्बीस, इस पर आप कांटेक्ट करके आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं या टेस्ट सीरीज में भाग ले सकते हैं। ठीक है ना, और क्या बोलते हैं जो भी मतलब कि एक भाई बोले थे कि टेस्ट कैसे होता है, तो टेस्ट जो है हर एक संडे को टेस्ट लिया जाता है। प्रत्येक संडे को ऑल इंडिया में कहीं भी जो एग्जाम होते हैं वही क्वेश्चन सब मेरे पास आता है, उसी क्वेश्चन को आप लोग के व्हाट्सएप पर मैं भेज करके मैं बनवा लेता हूं और टेस्ट ले लेता हूं। ठीक है ना, तो टेस्ट जो है अपने कॉपी पर one two three four five number दे करके ए बी सी डी लिख करके और आपको उसको फोटो खींच करके भेजना होता है। ठीक है, और जब मैं देखिए टेस्ट का ही टेस्ट वाला ही क्वेश्चन है, इसी तरह यह क्वेश्चन जैसे भेजता हूँ और नीचे जो है आंसर शीट लिखा रहता है उसको चेक करके आपको खुद से भेजना पड़ता है। ठीक है, ईमानदारी से बना करके। ठीक है, व्हाट्सएप पर भेजना होता है, कॉपी को फोटो खींचिए और भेज दीजिए। ठीक है, जहाँ पर ए बी सी डी अपना बनाए हैं। चलिए यहाँ तक अगर वीडियो में बने हैं तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
अभी तक अगर लाइक शेयर नहीं किए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, नए हैं तो हंड्रेड परसेंट कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगा। और ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, यही आप लोग से उम्मीद करते हैं। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।